नमस्कार दोस्तों, मैं अंबर जैदी और एक बार फिर से आप सबके सामने हाजिर हूँ नई खबर और नए एक डिस्कशन के साथ। और आज हमारे साथ इस डिस्कशन में शामिल हैं sumeetjain जी, सीधे china से। <laughs> नमस्कार सुमित जी, कैसे हैं आप?
नमस्कार, जय श्री राम। बहुत बढ़िया हूं।
जय श्री राम और जय हिंद। और सवाल आपसे यही है कि आपके ससुराल वाले हमेशा कुछ ना कुछ करते ही रहते हैं, तो आज फिर से हम आपके ससुराल के बारे में बात करेंगे, यानी कि china.
अपने लेवल पर कर रहा है तो आंसर is pakistan ने आज तक कभी भी अपने लेवल पर कुछ काम किया ही नहीं, क्योंकि काम करने के लिए अकल चाहिए। इन गधों के पास अकल होती तो ये pakistan बनाते नहीं है। और pakistan ले भी लिया तो कौन से झंडे गाड़ दिए, डंडे ही गाड़े हैं, झंडे में तो कोई आपको पता है कि कुछ है ही नहीं। तो ये जो सब कुछ हो रहा है it is on the directions of China. अब china को क्या पड़ी है, क्यों भारत को बार बार तंग करे? क्या वो इसलिए कि you know यहाँ पे मोदी जी हैं, उनको शक्ल पसंद नहीं है मोदी जी की? ऐसा नहीं है। प्रॉब्लम क्या है कि china को अगर पूरे भारत में कोई टक्कर दे रहा है डिप्लोमेटिकली तो वो भारत है। china चाहता है कि अमेरिका की जो दादागिरी पूरी दुनिया में वो कम होती जा रही है, वो स्पेस china चाहता है कि वो अकेला भरे और वो एक ग्लोबल पावर की तरह सामने आए। लेकिन उस स्पेस के अंदर बहुत बड़ा ऐसा चंक है जो भारत भी ले रहा है, जो china बर्दाश्त ही नहीं कर सकता। ये कम्युनिस्ट कंट्रीज को हमेशा होता है कि अस्सी दादा तो बाकी सारे मेरे पीछे पीछे। तो मोदी जी कहते हैं तुम भी राइज करो, हम भी राइज करते हैं, लेकिन ये china को समझ नहीं आता। अब आप देखिए ग्लोबल साउथ है, ग्लोबल साउथ में एक सौ बीस तीस कंट्रीज हैं जिसके लीडर हम बन चुके हैं, यानी कि दो सौ कंट्रीज हैं दुनिया की, उसमें से एक सौ तीस कंट्रीज हमारे पाले में आ गई। china कभी इस चीज को बर्दाश्त ही नहीं करेगा कि उनके सामने एक और पावर सेंटर खड़ा हो जाए डिप्लोमेटिक डिप्लोमेसी में। यही दिक्कत है जिसके कारण वो हमें तंग करना चाहते हैं। दूसरा रीजन है कि हमारी जो इकोनॉमिक एक ग्रोथ है वो इतनी ज्यादा तेजी से आगे बढ़ रही है कि china जितनी तेजी से हम आगे बढ़ रहे हैं उतनी तेजी से china नीचे गिर भी रहा है। अब वो नहीं चाहेगा कि उनके सामने एक इकोनॉमिक पावर भी खड़ी हो जाए कि सारी कंपनीज china को छोड़कर ऑलरेडी भाग रही हैं। वो कहाँ जा रही हैं? वियतनाम गई थी, अब वियतनाम को छोड़कर भारत आ रही हैं। इंडोनेशिया गई थी, वहां से भी भारत आ रही हैं, क्योंकि वहां पर वो इकोसिस्टम नहीं है जो भारत के अंदर अभी अवेलेबल है। तो ये जो दो चीजें हैं, इकोनॉमिक और दूसरा है डिप्लोमेसी, जिसमें भारत ने इतनी स्पेस अपनी दुनिया में क्रिएट कर ली है कि वो china को बर्दाश्त नहीं है।
ठीक नहीं चल रही है, हम सब जानते हैं, वेंटिलेटर पे। क्या इसी वजह से उन्होंने <laughs> डिक्लेयर कर दिया खुद को गायब या कुछ और वजह है?
हाँ, बात तो सही है बिल्कुल कि इकोनॉमी जो है उसको हार्ट अटैक हुआ हुआ है।
बी एल ए और टी टी पी को कंट्रोल करने में नाकामयाब pakistan, लगातार भारत पे ये इल्जाम लगाता आया है कि भारत बी एल ए और टी टी पी को फंडिंग करता है और अफगानिस्तान भी लगातार अफगान सरकार जो भी है, क्योंकि हालांकि उसको भी किसी ने ऑफिशियली रिकॉग्नाइज नहीं किया, बट उससे भी बातचीत करने में और टी टी पी को कंट्रोल करने में pakistan असमर्थ नजर आ रहा है। तो क्या ये pakistan की कहीं ना कहीं हम उनकी खिसियाहट है जो जिस तरह से हम कश्मीर में terrorism देख रहे हैं, या पूरी तरह से क्योंकि वो अफगानिस्तान से बात कर, बातचीत करने में असमर्थ रहे, टी टी पी को कंट्रोल करने में, बी एल ए को कंट्रोल करने में, सिर्फ भारत ही उनको एक ऐसा इजी टारगेट नजर आता है कि वहां पर आप terrorism फैला दीजिए और साथ में उनको china का समर्थन तो है ही, तो china का भी काम हो रहा है, pakistan का भी काम हो रहा है। कहीं ना कहीं जो उनकी आवाम है उसके कंजम्पशन के लिए उनको ये भी एक मिल गया, क्योंकि जो अभी रिसेंट जो हमने हमें इंसिडेंट्स मिले हैं उसमें pakistan के Pathan, in fact retired army officers भी इसमें शामिल रहे हैं। किस तरह से आप इसको देख रहे
देखिए, पहली बात यह है कि pakistan के अंदर जब भी तकलीफें बढ़ती हैं इकोनॉमिकली, डिप्लोमेटिकली, तो ये हमेशा ही क्या करते हैं कि अपने लोगों को खुश करने के लिए ये बोल देते हैं, देखिए हमने बोला था भारत को हम हजार जख्म देंगे, हमने हजार में से एक दे दिया है, बस नौ सौ निन्यानवे और देने हैं। और उनके जो लोग हैं वो बेशक भूख से मर रहे हों, आटा ना हो, लेकिन फिर भी वो बड़े खुश होकर अपने रात को सोते हैं कि आज हमने भारत भारत को जख्म दे दिया। तो ये जो चीज है, आपने बिल्कुल सही कहा है कि ये पब्लिक कंजम्पशन के लिए चीज है। उनको अपने दुख दर्द से दूर करने के लिए उनको एक खुशी दे दी जाए। उनके लिए खुशी यही होती है, जैसे हमारे लिए दिवाली होती है कि पटाखे जला दिए, उनका होता है कि किसी का खून कर दिया, किसी को अगवा कर लिया, चाकू मार दिया, बॉम्ब फैला दिया, ये उनका खुशी का टाइम होता है। तो उनको आजकल खुशी मिल रही है, कोई बात नहीं, उनको दिवाली चाहिए, दिवाली मिल जाएगी। मोदी है, मुमकिन है। और मोदी जी जवाब जब देंगे, ये अपने पिछवाड़े को बचाने में लगे रहेंगे और उसमें ऐसे ऐसे बम ठोके जाएंगे कि इनको ये नहीं पता लगेगा कि बैठना कहाँ है और सोना कहाँ है। आज ये खुश हो रहे हैं, हम रो रहे हैं। पिछली दो बार हमने देखा दिया इनको और वे चुप करके बैठ गए थे। लेकिन ये ऐसा जानवर है जिसको हर एक चार पांच साल के बाद कुछ थोड़ी सी खुजली होनी शुरू हो जाती है। खुजली दूर करने के लिए मोदी जी हैं यहाँ पर और इन्हें जवाब दिया जाएगा। दूसरी बात, china भी चाहता है कि यहाँ पर, जैसे पहले बोला आपको कि हमारे देश में हमेशा ही प्रॉब्लम्स खड़ी रहें। मोदी जी जो कॉन्सेंट्रेट कर रहे हैं कि एक विकसित भारत को बनाना है, मेक इन India के अंदर पूरे दुनिया की कंपनीज को यहाँ पर अट्रैक्ट करना है, वो ना कर पाए। और कहीं ना कहीं पूरे दुनिया में एक मैसेज भी गया है कि India is not a safe country. मैं क्यों बोल रहा हूं, आप देखिए चार जून से पहले एक ही चीज हो रहा था कि पूरे दुनिया की कंपनी जो है वो भारत में आना चाहती थी। They were decoupling from China की बात हो रही थी, china प्लस वन पॉलिसी, पूरे दुनिया की कंपनीज बात कर रही थी कि हम भारत में आना चाहते हैं।
क्या चार जून के बाद आपने किसी भी कंपनी के सी ई ओ को भारत में आते हुए सुनाई दिया है? किसी कंपनी की भी कोई इन्वेस्टमेंट प्लान्स आपने सुनाई सुनाई दिए हैं आपको? मैं इंडस्ट्री को फॉलो करता हूं, मुझे पूरे इंडस्ट्री में किसी की भी आवाज नहीं आई है जब से चार जून के रिजल्ट्स आए हैं। और इसी चीज का फायदा उठाते हुए china pakistan को यूज कर रहा है कि यहां पर आग लगे ताकि कोई भी कंपनी भारत में ना आए, और china का जो मैन्युफैक्चरिंग के ऊपर जो दबदबा है वो वैसे ही कायम रहे जैसे पिछले बीस से पच्चीस सालों में रहा था। और भारत को डिस्टर्ब करने के लिए pakistan से बेटर कोई और आदमी उनको मिल नहीं सकता था।
जी।
ये बहाना है B L A, P L A, T T P, ये सिर्फ बहाने हैं कि भारत उनको फंडिंग कर रहा है। कभी एक एक्स सी आई ए से एक रिपोर्ट निकाल दी सारा से, और क्या बोलती है कि वो तालिबान को तो दस मिलियन डॉलर भारत ने दे दिए हैं, उससे ज्यादा पैसे तो हम देते हैं। बल्कि वो खुद ही वहां पे कंफर्म भी कर रही है कि तालिबान को दस मिलियन डॉलर से ज्यादा हम देते हैं। जब आप अफगानिस्तान को छोड़कर जा चुके हैं तो आप टी टी पी को पैसे किस बात के, तालिबान को पैसे किस बात के लिए दे रहे हैं? तो आपको उसी से समझ आ जाता है। एंड सेकेंडली, उसकी रिपोर्ट में एक ही चीज बोली है, मुझे ऐसा लगता है कि भारत तालिबान को शायद पैसे दे रहा है। ये ऐसी रिपोर्ट आती है कि किसके कहने पर आई है भारत को घेरने के लिए, और इसमें सच्चाई है नहीं है उससे मतलब नहीं है। बट यस, china pakistan को यूज कर रहा है भारत को डिस्टर्ब करने के लिए। रीजंस मैंने आपको समझा दिए। अब है बारी भारत की, हो गया है, यानी कि दुश्मन चाहता है कि हम कोई हरकत करें और हमारा उससे भी ज्यादा नुकसान किया जाए, इसलिए बार बार हमें उकसाने की कोशिश की जाती है pakistan की तरफ से। लेकिन जो आर्ट ऑफ वॉरफेयर है उसके अंदर एक चीज होती है कि आप कभी भी उस वक्त अटैक नहीं करते हैं जब सामने वाला सतर्क हो, प्लान्ड हो, प्रिपेयर्ड हो और वेट कर रहा हो कि आप अंदर आए और आपको उनके घर में जाकर मारा जाए। यानी कि हम घुसेंगे तो सही, लेकिन मार हम ही खाएंगे। शायद इंटेलिजेंस की रिपोर्ट मोदी जी के पास ऑलरेडी है, इसीलिए वो इंतजार भी कर रहे हैं। और
सही तरह से सख्त जवाब pakistan को दिया जाए और ऐसी उम्मीद और आशा हम करते हैं। और इसी के साथ सुमित जी आपका बहुत बहुत धन्यवाद इस चर्चा में जुड़ने के लिए। नमस्कार, जय हिंद।
thank you.
Thank you so much.